हेल इंडिया स्टुडेंट्स, लीटल जैम्स, मुझे आशा है, आप सबने हिंदी के स्वर आ, आ, इ, और इ को अपनी नौच बुक में लिखना सीख लिया है और आज की इस वीडियो में हम ओ को अपनी नौच बुक में लिखना सीखेंगे लेकिन लिखना सीखने से पहले हम ओ से शुरू होने वाले कुछ शब्दों को रिवाइज करेंगे रेडी ओ से उल्लू ओ से उपवन ओ से उपहार ओ से उठना और लिटल चैम्स एक बार फिट से आप सबने मैम के साथ बोलना है ओ से उल्लू ओ से उपवन ओ से उपहार ओ से उठना चलिए अब हम ओ को अपनी नौट बुक में लिखना सीखते हैं लिटल चैम्स ओ को बनाने के लिए सबसे पहले हम अपर ब्लू लाइन के थोड़ा सा नीचे एक छोटा सा डॉट लगाएंगे और इस डॉट से हम एक लेफ साइड़ कव बनाएंगे जो अपर ब्लू लाइन को टच करते हुए मिडल ब्लू लाइन तक आकर खतम होगी अब हम यही से एक और लेफ साइड़ कव बनाना शुरू करेंगे जो ब्लू लाइन को टच करते हुए उपर की तरफ मिडल ब्लू लाइन तक आकर खतम होगी लिटल चैंप्स अब हम अपर ब्लू लाइन के उपर एक स्लिपिंग लाइन लगाएंगे हमारा ओ रेडी है एक बार फिर से देखिए लिटल चैंप्स ओ को बनाने के लिए सबसे पहले हम अपर ब्लू लाइन के थोड़ा सा नीचे एक छोटा सा डॉट लगाएंगे और इस डॉट से हम एक लेफ साइड़ कव बनाएंगे जो अपर ब्लू लाइन को टच करते हुए मिडल ब्लू लाइन तक आकर खतम होगी अब हम यही से एक और लेफ साइड़ कव बनाना शुरू करेंगे जो ब्लू लाइन को टच करते हुए उपर की तरफ मिडल ब्लू लाइन तक आकर खतम होगी लिटल चैंप्स अब हम अपर ब्लू लाइन के उपर एक स्लीपिंग लाइन लगाएंगे हमारा उप रेडी है लिटल चैंप्स मुझे आशा है आप सब हिंदी के पांचवे स्वर ओ को अपनी नॉट्ट बुक में लिखने की प्रेक्टिस करोगे बाइ बाइ